ठीक है? <clears throat> सबसे पहले सब लोग ध्यान रखोगे, असहयोग आंदोलन की बात हम लोग किए हुए थे और आपको पता है 1920 से 22 के बीच में असहयोग आंदोलन चला है। कल हम लोग बात किए थे कि विशेष अधिवेशन आपका जो है चला सितंबर 1920 ईस्वी में और ये स्थापित हुआ कहाँ पर? तो कलकत्ता में। ठीक है? कलकत्ता में ये जो विशेष अधिवेशन हुआ, इसका अध्यक्षता किए थे लाला लाजपत राय। हम्म सभी लोग ये बात को ध्यान में रखे रखोगे आप। ठीक है? क्या है? कलकत्ता है, फिर लाला लाजपत राय इसके अध्यक्ष थे। ये सब लोग जो है ध्यान रखना है आप लोगों को कि प्रस्ताव प्रस्तुत किए थे असहयोग का कौन? तो गांधी जी। ठीक है? दूसरी तरफ़ अगर आप बात करोगे कि इसका विरोध भी कुछ लोगों ने किया था तो हम आपको कल बताए थे कि सी आर दास, ठीक है, एनी बेसेंट, ठीक है, ये इसके अलावे जो है ना लाला लाजपत राय, ठीक है, मदन मोहन मालवीय, ये जो कुछ लोग थे, ये इस आंदोलन का विरोध किए थे। खैर, तमाम विरोधों के बावजूद यहाँ पर इनको अनुमति मिल गई थी और बोला गया कि भैया वार्षिक अधिवेशन में इसका पूर्ण निर्णय लिया जाएगा कि क्या होगा और नहीं होगा। ठीक है, ध्यान रखोगे आप लोग, वार्षिक अधिवेशन जो है ये हो रहा है आपका दिसंबर 1920 ईस्वी में। ठीक है, जगह है आपका नागपुर और अध्यक्ष जो है इसके हैं वी राघवाचारी। राघवाचारी या कहीं कहीं राघव चेरियार भी मिलेगा, तो घबराने का बात नहीं है। यहाँ पे असहयोग का प्रस्ताव जो है वो सी आर दास प्रस्तुत किए। सब लोग जो है ध्यान रखेंगे, ये बात हम कल भी बात किए थे। ठीक है, हम लोग जो है यहाँ पर बात किए कि भैया ये जो वार्षिक अधिवेशन है ये क्यों फेमस हुआ, तो ध्यान रखना है दो चीजों की वजह से। ठीक है, आप लोग ये ध्यान रखना है दो चीजों की वजह से यह प्रसिद्ध हुआ। ठीक है, कौन कौन सा चीज? पहला चीज जो है ध्यान रखिएगा, कांग्रेस के संगठन में लाया गया बदलाव।
संगठन में बदलाव। क्या बदलाव लाया गया भाई? सबको पता है, पंद्रह सदस्यों की कांग्रेस वर्किंग कमेटी बनाई गई। 350 लोगों का जो है ना एक all India committee, all India Congress committee बनाई गई। और इसके बाद बोला गया कि प्रांतीय स्तर से लेकर के स्थानीय स्तर तक कांग्रेस समितियाँ जो है बननी चाहिए, कांग्रेस कमेटी बननी चाहिए। दूसरा जो चीज है वो ये याद रखना है, यहाँ पर दो प्रकार के कार्यक्रम, एक रचनात्मक और एक जो है विध्वंसात्मक कार्यक्रम जो है तय किए गए। ये ध्यान रखिएगा, इन दो चीजों की वजह से ये अधिवेशन फ़ेमस रहा, जो है इसकी चर्चा हम लोग कल कर चुके थे। अब हम लोग इसमें आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ पर हम लोग जब देखते हैं आंदोलन का विकास, ठीक है, अब हम लोग जो है समझने का प्रयास कर रहे हैं आंदोलन का विकास ये कैसे हो रहा है। तो सबसे पहली बात आप जो है ना समझोगे, ठीक है, जब आंदोलन के विकास के ऊपर बात करते हैं तो ध्यान रखना है बहिष्कार वाला जो बिंदु है वो इस आंदोलन के दौरान जो है बड़ा सफल रहा, ठीक है, याद रखना है बहिष्कार। ठीक, कौन सा चीज का बहिष्कार भाई? तो हर एक चीजों का बहिष्कार। जैसे अगर आप बात करोगे शिक्षण संस्थानों का बहिष्कार या दूसरा जो है ना विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, ये बहिष्कार वाला जो चीज है वो आपका जो है बड़ा उसको बल मिला या बहुत ज्यादा इस दौरान जो है ना ये आगे प्रसिद्ध हुआ कि भैया बहिष्कार नीति जो है सबसे ज्यादा सफल नीति कहलाई इस आंदोलन के दौरान। ठीक है, इसमें भी ध्यान रखना है बहिष्कार में भी शिक्षण संस्थानों की बहिष्कार सबसे ज्यादा सफल रही। युवाओं की चूँकि भागीदारी जो है सबसे ज्यादा रही थी और इसलिए यहाँ पर शिक्षण संस्थाओं का बहिष्कार का कहानी आगे बढ़ा। दूसरी बात अगर आप करोगे तो देखोगे कि इस दौरान स्वदेशी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए बहुत सारे जो है शैक्षणिक संस्थानों की स्थापना की गई। जैसे आप समझो इस दौरान जो है स्थापित हुआ बिहार विद्यापीठ, ठीक है, इसी तरीके से जो है गुजरात विद्यापीठ, ठीक है, इसी तरीके से अगर आप बात करोगे तो काशी विद्यापीठ स्थापित हुआ। अगर आप ना एक बड़े यूनिवर्सिटी के बारे में चर्चा करोगे, बात करोगे तो ध्यान रखना है, एक नाम सुने होंगे आप लोग, जामिया मिलिया, ठीक है, ये जामिया मिलिया जो इस्लामिया संस्थान थी, ठीक है, ये भी स्थापित हुआ। मतलब इस प्रकार के शैक्षणिक संस्थानों की स्थापना आपको इस आंदोलन के दौरान देखी गई, ठीक है। इसके अलावे सब लोग जो है ध्यान रखोगे कि न्यायिक बहिष्कार भी काफी हद तक सफल रहा।
और जब हम लोग न्यायिक बहिष्कार की बात करते हैं तो सब लोग ध्यान रखोगे आप लोग कि यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने न्याय बहिष्कार या सॉरी न्यायिक बहिष्कार को अपना समर्थन दिया या नया <clears throat> न्यायिक बहिष्कार में अपनी भागीदारी निभाई। जैसे अगर आप नेताओं में बात करोगे, Rajendra Prasad, Rajagopalachari, Asaf Ali, T Prakasam, Saifuddin Kitchlew, C R Das, M R Jayakar, Motilal Nehru, ये सारे लोगों ने अपनी वकालत जो है छोड़ दी। ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब एक जो चीज है वो ध्यान रखना है आपको कि बहिष्कार का जो है कहानी लगातार बढ़ रहा है। शिक्षण संस्थानों का बहिष्कार हो गया, न्यायिक क्षेत्र का बहिष्कार हो गया, विदेशी कपड़ों का जो है ना बहिष्कार होगा और उनकी होली जलाएगी जाएगी। कल हम आपको शायद बताए थे, विदेशी कपड़ों का जो होली जलाया जाएगा, विदेशी कपड़ों को जो है का जो बहिष्कार किया जाएगा, इसको जो है ना रविन्द्रनाथ टैगोर बोलते हैं कि ये जो है संसाधनों की निष्ठुर बर्बादी है। और ये सवाल भी पूछा हुआ है। हम जो है देखे कि भाई इस पर गांधी जी का जो व्यवहार था या विचार था वो ये बोले थे कि भाई ये <clears throat> अंग्रेजी वस्तुओं के साथ बहिष्कार या अंग्रेजी वस्तुओं का होली जलाया जाना, ठीक है, ये अंग्रेजों के साथ सर्वोत्तम व्यवहार है और इसे किया ही जाना चाहिए। ठीक है, इस प्रकार की बातों को आगे बढ़ाए गांधी जी। यहाँ पर एक बात जो है ध्यान रखना है कि चाहे रचनात्मक कार्यक्रम हो चाहे विध्वंसात्मक कार्यक्रम हो, उसमें एक कार्यक्रम शामिल नहीं था, ताड़ी के दुकानों पर धरना देना। लेकिन ताड़ी के दुकानों पर धरना देना इस आंदोलन का एक महत्वपूर्ण पहलू बन करके उभरा और यहाँ पर ताड़ी के दुकानों पर धरना देने की कहानी ज्यादा सफल हुई, मतलब बड़ा जो है ना ये लोकप्रिय हुआ। आप लोग जो है एक बात को ध्यान रखोगे, आंदोलन आगे बढ़ रहा है, ऐसे ही स्थिति में मार्च 1921 ईस्वी में, हम्म, याद रखना आप लोग, मार्च 1921 ईस्वी में आंदोलन के कुछ लक्ष्य निर्धारित किए गए। ठीक है, यहाँ पर याद रखोगे सब लोग, क्या किए गए, लक्ष्य निर्धारित किए गए। क्या क्या लक्ष्य है बाबू? पहला जो है ना लक्ष्य आप लोग जो है ध्यान रखोगे कि यहाँ पर किया गया चरखे का वितरण। हम्म, कि भैया ये लक्ष्य रखा गया कि हम लोगों को चरखा का वितरण करना है जितना मैक्सिमम हो सके ये काम। दूसरा जो है लक्ष्य जो है रखा गया एक करोड़ सदस्य बनाना है। क्या करना है? एक करोड़ सदस्य बनाना है।
ठीक है, हालाँकि इस लक्ष्य को प्राप्त नहीं किया गया और लगभग 50 लाख लोग ही जो है सदस्य बने। हम्म ये बात सभी लोग ध्यान रखिएगा आप लोग। इसके अलावे ध्यान रखना है, ये लोग तिलक स्वराज फंड का निर्माण किए मतलब कांग्रेस के आंदोलन को संचालित करने के लिए बाल गंगाधर तिलक के नाम पर एक फंड का नाम रखे, तिलक स्वराज्य फंड। और ये जो तिलक स्वराज फंड है, इसमें लक्ष्य रखा गया कि भाई इसमें हम लोगों को एक करोड़ जमा करना है, ठीक है? लक्ष्य कितना रखा गया? एक करोड़ रुपया जमा करना है। और यह लक्ष्य जो है पार हो गया, मतलब कहते हैं लक्ष्य को आराम से प्राप्त कर लिया गया। ये मार्च 1921 की घटना है। आप यहाँ पे ध्यान रखोगे, एक घटना इसी दौरान जो है घटित हुई विजयवाड़ा के क्षेत्र में। गांधी जी जो है विजयवाड़ा के क्षेत्र में लोगों को जो है ज्यादा मोटिवेट करने के लिए पहुँचे थे और वहाँ पर उन्होंने विद्यार्थियों से बात किया कि भाई ऐसा है कि हम लोगों को अपना पहनना चाहिए, खादी पहनना चाहिए और विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना चाहिए, ऐसा जो है बात गांधी जी कह रहे हैं। तो कुछ विद्यार्थी बीच जो है ना, जो है सभा में उठे और उन्होंने कहा कि गांधी जी आप इस बात को समझिए कि हमारा जो खादी है वो बहुत महँगा है और अंग्रेजों का जो ये वस्तु है, अंग्रेजों का जो कपड़ा है ये सस्ता है। तो हम अपने अगर जेब को देखें, अगर हम अपने अपने पैकेट को देखें तो पाते हैं कि हम विदेशी वस्तु में ही जो है गुजारा कर पाएँगे, विदेशी वस्तु को ही खरीद करके उसका उपभोग कर पाएँगे। तब गांधी जी ने उन लोगों से कहा कि आप ऐसे समझो कि आपके लिए ये जो है सस्ता और महँगा वाला पहलू तो है, लेकिन आप ऐसा कर सकते हो कि आप कम पहनो लेकिन अपना पहनो। मतलब अगर आप ना दो विदेशी कपड़ा पहनते हो तो एक स्वदेशी कपड़ा आता है, मान लो, यानी सौ रुपया में एक कपड़ा आ रहा है, सौ रुपया में एक कपड़ा आ रहा है विदेशियों का, यानी दो सौ में आप ना दो कपड़ा लेते हो। और हो सकता है कि खादी इतना महँगा हो कि वो दो सौ रुपया में एक ही मिलता हो। तो उनका कहना है कि आप ना ऐसा करो कि आप एक ही कपड़ा पहनो या उस कपड़े को इस रूप में इस्तेमाल करो कि भैया कम पहनो लेकिन अपना पहनो। और ये जो दो सौ रुपया का कपड़ा आप खरीद रहे हो विदेशियों से, उनसे ना खरीद करके अपने ही स्वदेशी वस्तु को खरीदो। और गांधी जी उन विद्यार्थियों के सामने अपने आप को प्रस्तुत करने के लिए या उनके सामने जो है ये बात को दिखाने के लिए कि भैया हम जो कह रहे हैं और जो करने वाले हैं उसमें कोई अंतर नहीं होगा। और इस बात को दर्शाने के लिए गांधी जी ने मंच पर ही एक जो है खादी की धोती मंगवाई और उसको दो भाग में फाड़ा और एक भाग को नीचे जो है लपेटे और एक भाग को हमेशा वो ऊपर रखा करते थे। मतलब अब जो है वो उनका कहना था कि भाई आप इस बात को समझो कि ये धोती है, इसको हमने दो भागों में बांट दिया और अब ये एक जो है नीचे जो है हमारे जो है काम आएगा और एक जो है कल जब हम स्नान करेंगे तब वो जो है पहनने के काम आएगा। तब तक दूसरा वाला जो है सूख जाएगा, फिर अगले दिन वो काम आएगा, फिर अगले दिन जो है सूख जाएगा, फिर वो काम आएगा। और इस तरीके से वो बताए कि कम पहनो लेकिन अपना पहनो। और इस तरीके से गांधी जी ने अपनी बातों को जो है सत्य साबित करते हुए लोगों का मनोबल बढ़ाने का काम किया। ठीक है, याद रखोगे सब लोग? ठीक, तो ये बात सब लोग याद रखोगे कि गांधी जी ने बड़े ही तल्लीनता के साथ इस आंदोलन को आगे बढ़ाया। अगर जब हम लोग इस आंदोलन को जो है आगे देखते हैं तो इस बात को समझ में आता है कि ये आंदोलन जो है अपने स्तर पे तो चल ही रहा है, लेकिन अलग अलग स्थानों पर वहाँ के क्षेत्रीय मुद्दों के साथ ये आंदोलन जो है मिल गया। मतलब अगर आप जो है आंदोलन का क्षेत्रीय प्रसार देखोगे तो क्या है, ठीक है, आंदोलन का क्षेत्रीय प्रसार देखोगे तो क्या है आपको समझ में आएगा। जैसे मान लो आपकी बिहार है, तो बिहार में भी असहयोग आंदोलन चल रहा है, लेकिन यहाँ पर एक और आंदोलन चल रहा है, वो है जनेऊ धारण का मुद्दा। ठीक है, जनेऊ धारण का मुद्दा मतलब जनेऊ के बारे में आप लोग थोड़ा सा समझ लेंगे कि नॉर्मली मान्यता है कि जो ऊंचे वर्ण वाले लोग हैं वही इसको धारण कर सकते हैं। तो निम्न वर्ण के जो लोग हैं उन लोगों ने एक आंदोलन जो है स्टार्ट कर दिया असहयोग आंदोलन के साथ ही कि भैया इस प्रकार की दुर्भावना वाला व्यवस्था नहीं चलेगा, इसको हम लोग भी धारण करेंगे या तो फिर कोई धारण नहीं करेगा, इसके माध्यम से भेदभाव नहीं होनी चाहिए। तो याद रखना है आप लोगों को कि बिहार में जनेऊ धारण का मुद्दा जो है आगे बढ़ा। इसी प्रकार अगर आप असम की बात करेंगे तो असम में चाय बगानों के जो मजदूर थे, चाय बगानों के मजदूरों ने भी आंदोलन स्टार्ट कर दिया। मतलब कि अगर ये असहयोग आंदोलन अंग्रेजों के खिलाफ है, आजादी की लड़ाई है, तो हम लोग भी अपने जगह पर अपनी आजादी की लड़ाई को लड़ सकते हैं। और वहां यानी चाय बगानों में जो शोषण इनका लगातार हो रहा था उसके ऊपर ये लोग जो है ना आंदोलन करना शुरू किए और बोले कि भैया हम लोगों को जो है अब इनके शोषण से आजादी चाहिए। ठीक है, इसी प्रकार अगर आप पंजाब के बारे में बात करोगे तो ध्यान रखना है पंजाब में गुरुद्वारा सुधार आंदोलन जो है आगे बढ़ा।
ठीक है, क्या है? गुरुद्वारा सुधार आंदोलन जो है आगे बढ़ा। ये बात ना सभी लोग दिमाग में आप लोग बनाए रखेंगे। ठीक है, इसी तरीके से अगर आप बात करोगे राजस्थान के क्षेत्र में तो राजस्थान के क्षेत्र में जो है ना बिजौलिया आंदोलन, जो एक किसान आंदोलन है, ठीक है, ये आंदोलन भी असहयोग आंदोलन के साथ आगे बढ़ा। ठीक है, याद रखेंगे सब लोग। आगे जब आप बढ़ोगे तो उत्तर प्रदेश में आप देखोगे कि यहाँ पर भी किसान आंदोलन जो है वो आगे बढ़ रहा था। ठीक है, तो किसान आंदोलन जो है असहयोग आंदोलन में समाहित हो गया। यानी आपको जो है ध्यान में रखना है कि असहयोग आंदोलन के दौरान इस प्रकार के कुछ चीज आपको जो है दिखाई देगा। हम्म, अगर आप आगे बढ़ते हो तो आंध्र प्रदेश का जो है जो इलाका है वहाँ के बारे में समझो आप लोग। यहाँ पे आंध्र प्रदेश के क्षेत्र में आप देखोगे तो जो है दो प्रकार का आंदोलन चलाया गया। एक कर ना देने का आंदोलन चलाया गया, कर ना देने का आंदोलन चलाया गया। ये याद रखना सब लोग, ये मिलान करने के लिए देता है बाबू। दूसरा बात जो है ध्यान रखना है कि यहाँ पर वन आंदोलन भी चला, मतलब वनों की बेवजह कटाई नहीं होनी चाहिए और वनों का प्रयोग जो है एक प्राकृतिक चीजों के आधार पर होनी चाहिए। मतलब अगर कोई वन का कटौती करता है या उसको काटता है तो उसको तब तक चीजों को जो है ना मजबूती से आगे बढ़ाना होगा जब तक दूसरे पेड़ वन के रूप में मजबूती से आगे ना बढ़ जाए। ठीक है, यानी आंध्र प्रदेश में आपको दो आंदोलन जो है दिखाई देगा, एक कर ना देने का आंदोलन और एक वन आंदोलन। ठीक है, इसी प्रकार आप देखोगे कि बंगाल के क्षेत्र में मिदनापुर में, यह ध्यान रखना है सब लोगों को, मिदनापुर में एक आंदोलन चला और उस आंदोलन को हम लोग कहते हैं कर ना देने का आंदोलन। और इस तरीके से आप देखोगे कि असहयोग आंदोलन के दौरान विभिन्न क्षेत्रों में अलग-अलग प्रकार के आंदोलन जो वहां के क्षेत्रीय मुद्दों से प्रेरित थे वो आकर के जुड़े। और ये चूंकि क्षेत्रीय आंदोलन असहयोग आंदोलन के साथ आकर के मिल गए, इसलिए असहयोग आंदोलन पहले से और ज्यादा मजबूत हुआ। और कांग्रेस के बारे में आप ऐसे समझ सकते हो कि इन आंदोलनों ने कांग्रेस की स्थिति को और मजबूत बनाया और आम लोगों तक आंदोलन को पहुंचा दिया। ठीक है, आंदोलन की स्थिति आप ऐसे समझ सकते हो कि भाई जब ये आंदोलन स्टार्ट हुआ था तब लगभग जो है ना ब्रिटिशों का व्यापार भारत के साथ 110 करोड़ का था।
1920 की कहानी। और 1921 पहुँचते पहुँचते ये बात आपको जो है ध्यान में रखना पड़ेगा, ये बिज़नेस आकर के ना संतावन करोड़ पर सिमट गया था। अब गांधी जी की बातें अक्षरशः सही साबित हो रही थी कि भाई ये जो अंग्रेज़ लोग हैं, चूँकि ये बिज़नेस <clears throat> माइंडेड लोग हैं, व्यापार के दृष्टिकोण से ही हर चीज़ को सोचते हैं, लाभ और मुनाफा के दृष्टिकोण से ही हर चीज़ को सोचते हैं तो ये जो लोग हैं, यानी अंग्रेज़ लोग जो हैं, अब उनमें तिलमिलाहट दिखनी शुरू हो गई थी। याद होगा गांधी जी क्या कहे थे कि भाई ये जो है बिज़नेस माइंडेड लोग हैं, अगर इनके मुनाफा पर चोट किया जाएगा तो ये स्वतः जो है भारत को छोड़ करके भाग जाएँगे। ये जो है ना उनके दिमाग में था और गांधी जी यही चोट पहुंचाना चाहते थे। और ये जो गिरावट था 1920 में 110 करोड़ और 1921 में जो है ना संतावन करोड़ के लगभग जो है बिज़नेस का जो कहानी चल रहा है, ये अंग्रेज़ों के अंदर एक बौखलाहट पैदा किया और वो मौके की तलाश में जो है ना रहने लगे कि भैया एक मौका अगर मिल जाता तो फिर हम क्या कर देंगे, ये आंदोलन को तोड़ देंगे। ये अंग्रेज़ इस बात को सोच रहे थे। एक तरफ़ वो जो है ना ऐसा सोच रहे हैं कि एक मौका मिल जाए और आंदोलन को हम कमज़ोर कर देंगे। दूसरी तरफ़ आप ये बात जो है ध्यान रखोगे कि भाई भारत में छात्र, किसान, महिला, मजदूर सभी वर्ग के लोग जो है ना आंदोलन में चूँकि शरीक थे और इसलिए लगभग पूरे भारत में ये आंदोलन मजबूती से आगे बढ़ रही थी। ठीक है, ये आप जो है ध्यान रखोगे। ठीक है, अब यहाँ पर आप लोग जो है ना एक बात को समझने का प्रयास करो। चूँकि जब हम लोग आंदोलन को पढ़ते हैं तो विभिन्न प्रकार के पहलुओं को ध्यान रखते हैं, जैसे आंदोलन का विकास क्या हुआ, इसका क्षेत्रीय प्रसार क्या हुआ, इस बात को तो ध्यान रखना है। जब क्षेत्रीय प्रसार देखते हैं तो हम लोगों को सामाजिक प्रसार भी देखना होता है, और जब आप सामाजिक प्रसार देखते हो तो आप देखोगे इस आंदोलन के दौरान कि भाई कौन कौन सा वर्ग जो है इस आंदोलन में शरीक हुआ। तो सबसे पहले बात कि किसानों की भागीदारी पहली बार किसी आंदोलन में मजबूती से देखी गई, एक। दूसरी बात, महिलाओं की भागीदारी जो है बहुत मज़बूत रही। तीसरी बात, <clears throat> मजदूरों ने भी इस आंदोलन में भाग लिया। चौथी बात कि पूंजीपतियों ने भी इस आंदोलन में भाग लिया। ठीक है, यानी किसान, महिला, मजदूर, पूंजीपति, ये सारे वर्ग के लोग भाग ले रहे हैं। इसके अलावे जब आप बात करेंगे धार्मिक आधार पर तो हिंदुओं ने तो भाग लिया ही लिया, सिखों ने भाग लिया ही लिया, और यहाँ पर मुसलमानों की भागीदारी भी सराहनीय रही। आपको यहाँ पर यह बात याद रखना है कि पूरे भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जितनी भागीदारी मुसलमानों की इस आंदोलन के दौरान रही, वैसा फिर किसी भी आंदोलन के दौरान आपको नहीं दिखाई देगा।
ठीक है, रीजन यहाँ पर यह था कि भाई चूँकि मुसलमान लोग तुर्की के होने वाले खलीफा के साथ होने वाला जो अपमान था उसको लेकर के आहत थे और वो लोग खिलाफत आंदोलन चलाए थे और खिलाफत आंदोलन को गांधी जी ने मर्ज कर दिया था असहयोग आंदोलन में, तो मुसलमानों की भागीदारी बढ़ गई थी। लेकिन आगे चल करके ना तुर्की में एक व्यक्ति का शासन आएगा जिसको हम लोग मुस्तफ़ा कमाल पाशा कहते हैं, और मुस्तफ़ा कमाल पाशा जो है वो तुर्की के खलीफा के पद को समाप्त कर देगा और तुर्की का आधुनिकीकरण कर देगा बाबू। और जब तुर्की का आधुनिकीकरण कर देगा और खलीफा का पद समाप्त हो गया तो ज़ाहिर सी बात है कि आंदोलन में जब आगे आप जाओगे दूसरे आंदोलन में तो वहाँ पर आपको मुसलमानों की भागीदारी नहीं दिखाई देगी। लेकिन एक बात हमेशा ध्यान रखना बाबू, हम आपको एक चीज़ बताते रहते हैं, जैसे अभी समझो कि खलीफा का पद अगर ब्रिटेन वाला लोग समाप्त करना चाह रहा था या उसको हटाना चाह रहा था, तो जहाँ जहाँ पर भी ये मुसलमान थे एक आंदोलन चला दिए थे जिसको हम लोग कह रहे हैं खिलाफत आंदोलन। ये बात को समझना है। लेकिन अगर आप यहाँ पर इस बात को महसूस करो कि भैया मुस्तफ़ा कमाल पाशा उसी खलीफा का पद का अंत कर दिया, उसको हटा दिया, तब किसी एक मुसलमान ने भी उफ नहीं की। क्या है? इस साइकोलॉजी को आप कैसे समझोगे? साइकोलॉजी को ऐसे समझो, जैसे मान लो कि हम हिंदू धर्म से हैं, अगर हम अपने धर्म के प्रति कुछ बोल देंगे विरोध में ना, तो लोग हमको भटका हुआ व्यक्ति कहेगा, हमारे ऊपर कटाक्ष करेगा कि बहुत पढ़ लिख गया है, लेकिन ऐसा नहीं कहेगा कि ये आदमी जो है ना ऐसा है वैसा है, आंदोलनरत हो जाएगा, आग लगा देगा या फिर बहुत बड़ा बड़ा जो है जुलूस निकलेगा, ऐसा नहीं होगा बाबू। लेकिन अगर यही बात जो हम बोले हैं, अगर कोई जो है मुसलमान या कोई क्रिश्चियन या कोई सिख या कोई दूसरा धर्म का लोग बोल देगा, तो ध्यान रख लेना है आगजनी हो जाएगी, आंदोलन बड़ा हो जाएगा। ये साइकोलॉजी आपको हम हमेशा समझाते रहे और यही साइकोलॉजी आपको जो है यहाँ पर दिखाई देता है। यानी जब तक खलीफा का पद जीवित था, ये मुसलमान लोग जो है अंग्रेज़ों के विरोध में सोच रहे थे, लेकिन मुस्तफ़ा कमाल के पाशा के खिलाफ में आंदोलन करने का नहीं सोचे। ये क्या दर्शाता है कि ये जो है ना रूढ़िगत विचारों से जो है प्रेरित थे। खैर वो विचार उनका अपना जो है निजी था, चाहे वो रूढ़िगत हो चाहे प्रगतिशील हो, लेकिन ध्यान रखना है गांधी जी ने उनका इस्तेमाल किया और उसको जो है आंदोलन में भागीदार बनाया। और इस यहाँ पर आप देखोगे कि मुसलमानों की भागीदारी पहली दफा इतनी रही और फिर दोबारा कभी इतनी भागीदारी नहीं दिखाई देगी। ये एक बहुत बड़ा बात जो है ध्यान रखना आप, ठीक है। उसके अलावे यहाँ पर ध्यान रखना कि पुरुषोत्तम दास, द्वारका दास जैसे कुछ पूंजीपति लोग जो है इस आंदोलन का विरोध कर रहे थे। उनका कहना था कि ये आंदोलन जो है नहीं चलना चाहिए।
ठीक है? कोई दिक्कत? चलिए, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आप यहाँ पर देखोगे कि जब आंदोलन आगे बढ़ रहा है तो सरकार मदन मोहन मालवीय के साथ ना जुड़ रही है और मदन मोहन मालवीय प्रयास करते हैं कि कांग्रेस और सरकार के बीच ना एक मध्यस्थता हो जाए और आंदोलन समाप्त हो जाए। हालाँकि मदन मोहन मालवीय के द्वारा किया गया प्रयास से कोई सफलता नहीं मिला और आंदोलन जो है समाप्त नहीं हुआ। लेकिन इसी दौरान समय जब आगे बढ़ता है तो 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर के पास या गोरखपुर के क्षेत्र में एक जगह है जिसका नाम है चौरी चौरा, ठीक है? और यहाँ पर ध्यान रखना है, चौरी चौरा में एक घटना घटित हुई। क्या घटना घटित हुई बाबू? ये बात आप लोग सब लोग ध्यान रखोगे कि वहाँ पर भीड़ ने 22 पुलिसकर्मियों को ज़िंदा जला करके मार डाला। घटनाएँ जो है ना, आप अगर ऐसे देखोगे कि ज़िंदा जला करके मार डाला तो नॉर्मली आप जो है दोषी मान लोगे कि भाई भीड़ का दोष रहा होगा या ऐसा वैसा कुछ। लेकिन घटनाक्रम ये है कि जहाँ एक ये जो जुलूस निकलता था वो थाने के बगल से गुजर रहा था और ऐसे में पुलिस वाले लोग जो है ना अपना पुलिसिया रौब दिखा रहे थे और पुलिसिया जो है हरकत कर रहे थे, वो जो है जुलूस में शामिल महिलाओं और दूसरे लोगों के ऊपर जो है ना कमेंट कस रहे थे। इससे जो है गुस्से में आ गए जो है जुलूस वाले लोग और उनसे बात करने की सोचे। अब पुलिस वाले लोगों को डर लगा कि कहीं ये इनको मार ना दे, तो वो थाने में अपने आप को बंद कर लिए। बहुत प्रयास, बहुत प्रयत्न के बाद भी वो लोग बाहर नहीं आए तो इनका गुस्सा बढ़ता चला गया और ये लोगों ने जो है ना बाहर से कुंडी लगा करके पूरे थाने में आग लगा दी। और इस घटनाक्रम में 22 पुलिसकर्मी जो है ना ज़िंदा जल करके मर गए। ध्यान रखिएगा, ये घटना है चौरी चौरा की, 5 फरवरी 1922 की। और इस जो है घटना की जानकारी जैसे ही गांधी जी को मिली, ध्यान रखिएगा बारदोली अधिवेशन में बारदोली प्रस्ताव के माध्यम से 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन वापस लेने की घोषणा कर दी गई और यहाँ पर आंदोलन समाप्त हो गया। अब एक बात सभी लोग जो है ध्यान रखोगे कि जब आंदोलन पूरे तरीके से अपने ओज पे है, अपने एकदम चरम की ओर जो है ना जा रहा है, अंग्रेज़ों को लगातार आर्थिक नुकसान हो रहा है, अंग्रेज़ लगातार अपने आप को कमज़ोर और ठगे से महसूस कर रहे हैं, वैसी दौर में अचानक आंदोलन को वापस लिया जाना कहाँ तक तर्कसंगत था, लोगों के दिमाग में ये विचार कौंधने लगा। बहुतों ने यहाँ तक कह दिया कि गांधी जी में अब आंदोलन चलाने की क्षमता नहीं रह गई है, निर्णय लेने की क्षमता नहीं रह गई है। सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू या फिर इस तरीके से और भी कुछ नेता, साम्यवादी नेताओं ने तो यहाँ तक कहना शुरू कर दिया कि चूँकि भैया ये गांधी जी जो है ना पूंजीपतियों के एक एजेंट है और इनको अब लगने लगा कि किसान मजदूर अब जागने लगा है और ये किसान और मजदूर कहीं अब जमींदारों और पूंजीपतियों के खिलाफ ना खड़े हो जाएँ और इसी बात से डरते हुए गांधी जी ने आंदोलन वापस ले लिया। कुछ साम्यवादी लोग जो है ना ऐसे भी विचारों को रखे। लेकिन अगर आप ना इसके दूसरे एस्पेक्ट को समझोगे या गांधी जी के पॉइंट ऑफ़ व्यू से जो है चीज़ों को देखना चाहोगे तो वहाँ पर मामला कुछ अलग था। सबसे पहला बात यह ध्यान रखना है कि चूँकि 1920 में ये आंदोलन जो है ना प्रारंभ हुआ था, असहयोग आंदोलन, और गांधी जी का मानना था कि अगर मेरे बताए गए रास्तों पर अगर आप चलोगे तो एक वर्ष के अंदर आपको आज़ादी मिल जाएगी। कितने दिनों के अंदर आज़ादी मिल जाएगी? एक वर्ष के अंदर। और समय एक वर्ष से ज़्यादा होने को चला था, लेकिन आज़ादी नहीं मिली थी। ठीक है, पहला बात ये। दूसरा बात कि गांधी जी इस बात को समझ रहे थे कि जन आंदोलन का अपना ही एक रफ्तार होता है। मतलब जन आंदोलन कहने का मतलब ये है कि जिसमें आम लोगों की भागीदारी होती है, वो आंदोलन लंबे समय तक अगर आप चलाएँगे तो वो आंदोलन ना कमज़ोर पड़ता जाएगा, क्योंकि आम लोगों की जरूरतों का कहानी जो है अलग प्रकार का होता है। जैसे अगर कोई पूंजीपति है तो उसके पास पैसा है बाबू, अगर कोई बिज़नेस क्लास का व्यक्ति है तो उसके पास पैसा है और वो आंदोलन में शरीक होता भी रहेगा और अपना बिज़नेस चलाता भी रहेगा। लेकिन ये आम आदमी लोग जब तक काम नहीं करेंगे, जब तक ये चीज़ों को जो है ना नए सिरे से अपने घर में जाकर के करेंगे नहीं, तब तक जो है इनका पेट खाली रहेगा, इनका पैकेट खाली रहेगा, मतलब इनके सर्वाइवल पर संकट उत्पन्न हो जाएगा। यानी ये किसान, ये मजदूर धीरे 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 ही सही वो आंदोलन से कटने लगेंगे। ठीक है, और इस बात को भी गांधी जी ने जो है ध्यान में रखा कि भैया जन आंदोलन है और ये बहुत लंबा चल रहा है और ऐसी स्थिति में किसान और मजदूरों के हित जो है प्रभावित होंगे, आंदोलन को वापस ले लेना चाहिए। ठीक है, अब जो है यहाँ पर ध्यान रखना है, ये सब चीज़ अगर गांधी जी के मन में था तो गांधी जी को ये घटना ना एक मौका के रूप में जो है <clears throat> एक मतलब मौका के रूप में एक मौका दिया कि भैया आप ना, आपके अंदर जो विचार चल रहा है, आप जो सोच रहे हो, उसके आधार पे आंदोलन को आप रेगुलेट करो। ठीक है? गांधी जी अपने ऊपर जो हम विचार अभी आपको बताए, उन विचारों से प्रेरित होकर के आंदोलन को वापस लेने के बारे में सोचा। इसके साथ एक और पहलू जुड़ा हुआ था बाबू। जैसे गांधी जी को इस बात का जो है आकलन था कि अंग्रेज़ों का जो व्यापार लगातार गिर रहा है, उससे अंग्रेज़ बौखलाए हुए हैं और वो एक मौका चाहते हैं कि कैसे जो है इन आंदोलन का दमन किया जाए या इन लोगों का दमन किया जाए जो इस आंदोलन में शरीक हुए हैं। ऐसी स्थिति में ध्यान रखना है, चौरी चौरा वाला जो घटना है, ये अंग्रेज़ों को एक मौका देता और वो दमन का ऐसा रास्ता इख्तियार करते जिससे भारतीयों की कमर टूट जाती, भारतीय लोग जो है ना परेशान हो जाते। तो ये बात को ध्यान में रखते हुए गांधी जी नहीं चाहते थे कि हम कोई भी मौका अंग्रेज़ों को दे कि वो भारतीयों को पीटे या मारे, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो भारतीयों के अंदर का जो राष्ट्रवाद है वो कमज़ोर पड़ने लग जाएगा। क्योंकि भारतीयों का जो राष्ट्रवाद है, अभी वो धीरे धीरे बुलबुला बन करके ऊपर उठ रहा है। अभी ये राष्ट्रवाद वयस्क रूप धारण नहीं कर सका है। ठीक है, गांधी जी का मानना था कि जब ये राष्ट्रवाद का जो धारणा है, ये वयस्क हो जाएगा तो ये हिंसा करे हमको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन चूँकि अभी इनका जो राष्ट्रवाद है शैशवावस्था में है और ऐसी स्थिति में अगर इनको पीटा जाएगा ना तो इनके अंदर का राष्ट्रवाद फुर्र हो जाएगा, जो आगे आने वाले वर्षों के लिए नुकसानदायक होगा। और इन विचारों से प्रेरित होकर के गांधी जी ने आंदोलन को वापस लेने की घोषणा कर दी। ठीक है, याद रखेंगे। हम्म ठीक, खैर, आंदोलन जो है ना समाप्त हो गया। और याद रखिएगा 10 मार्च 1922 को गांधी जी को सजाए जेल हो गई। ठीक है मतलब उनको जेल की सजा सुनाई गई। और वहाँ पर बोला गया कि भैया हम आपको बता देते हैं कि आपको जो सजा हो रही है वो एक दो वर्षों के लिए नहीं है, छह वर्षों के लिए आपको जो है ना जेल भेज रहे हैं। ठीक है, और ये जो जेल भेज रहे हैं, इसमें जो है महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि आपके ऊपर आरोप है कि आप भारतीयों को भड़काने का काम किए हैं और आपकी वजह से सरकार अव्यवस्था के दौर से गुजर रही है। यानी आप अव्यवस्था फैला रहे हैं और इसी अव्यवस्था फैलाने के आरोप में आपको छह वर्षों की सजा दी जा रही है। ये गांधी जी के ऊपर जो है आरोप लगाया गया और गांधी जी को जेल भेज दिया गया। लेकिन ध्यान रखना है, आगे चल करके गांधी जी को सजा पूरा होने से पहले ही छोड़ दिया जाएगा।
ठीक है, ये ध्यान रखना है आप लोगों को। खैर, ये आंदोलन जो है हम लोग देखे, ये आपका है असहयोग आंदोलन। अब इसमें किसी भी व्यक्ति को दिक्कत है तो आप लोग बताएँ। अगर सफलता असफलता के मानक पर आप बात करते हो तो असहयोग आंदोलन सफल नहीं हुआ। लेकिन अब यहाँ पर ध्यान रखना है कि कुछ लोगों का मानना है, कुछ कांग्रेसियों का मानना है कि भाई अब आंदोलन जब सफल नहीं हुआ तो हम लोगों को दूसरे रास्ते जो है ना ढूँढने चाहिए, दूसरे रास्ते जो है ना बनाने चाहिए। अब ऐसी स्थिति में उन लोगों का मानना है कि भैया 1923 में होने वाला है चुनाव तो इस चुनाव में हम लोगों को भाग लेना चाहिए और चुनाव में भाग लेकर के जीतना चाहिए और जीत करके अंग्रेज़ों को परेशान करना चाहिए। और ये भी अपने देश के लिए एक योगदान होगा। मतलब ये भी स्वतंत्रता संघर्ष का एक हिस्सा होगा राजनीतिक पहलू को अंजाम देते हुए। मतलब चुनाव में भाग लेकर के आप ना राजनीति का हिस्सा बनिए और फिर वहाँ से अंग्रेज़ों को परेशान करिए। ये कुछ लोगों का मानना था। और इसी मुद्दे पर ध्यान रखना है 1922 में <clears throat> एक अधिवेशन आपका हुआ गया में, ठीक है, याद रखना है, गया में 1922 में एक अधिवेशन हुआ और इस अधिवेशन में जो है चुनाव में भाग लेने को लेकर के चर्चा हुई और विवाद उत्पन्न हुआ, ठीक है। जो लोग चुनाव में भाग लेना चाहते थे वो लोगों ने कहा कि भैया हम चुनाव में भाग लेंगे, ठीक है। और ध्यान रखिएगा कि जो लोग चुनाव में भाग लेने के पक्ष में थे उनको परिवर्तनवादी कहा गया। क्या कहा गया? परिवर्तनवादी कहा गया। दूसरी बात, इसको अगर आप बात करोगे तो आप ना कहते हो प्रो चेंजर, ये सवाल पूछा गया है बाबू, ये ध्यान रखना है, इसलिए चेंजर। हम्म। ये जो लोग चुनाव में भाग लेने के पक्षधर थे वो क्या कहलाए? परिवर्तनवादी, या इसको कह रहे हैं जो है प्रो चेंजर, ठीक है। दूसरी तरफ़ यहाँ पर इस अधिवेशन में कुछ लोग ऐसे थे जो चुनाव के विरोधी थे, ठीक है। जो चुनाव विरोधी लोग थे वो किसी भी प्रकार के परिवर्तन का समर्थन नहीं करते थे, ठीक है। इनका कहना था कि भैया हम लोग आंदोलनों के माध्यम से जो है अंग्रेज़ों को कमज़ोर करेंगे और हम लोग अपनी आज़ादी को आगे बढ़ाएँगे। तो जो लोग चुनाव में भाग लेने के विरोधी लोग थे उनको परिवर्तन विरोधी कहा गया, यानी इनको जो है ना एक नाम दिया गया नो चेंजर।
हम्म यानी परिवर्तनवादी लोग प्रो चेंजर और जो चुनाव के विरोधी लोग थे, परिवर्तन विरोधी थे, उनको नो चेंजर कहा गया। अगर आप यहाँ पे नाम सुनोगे तो आप यहाँ ध्यान रखोगे, यहाँ पर थे सी आर दास, ठीक है, या फिर मोतीलाल नेहरू, ठीक है, हकीम अजमल खां, लाला लाजपत राय, ये सब लोग जो है ना प्रो चेंजर में थे। हम्म सी आर दास, पहली बात ध्यान रखिएगा, मोतीलाल नेहरू, हकीम अजमल खां, लाला लाजपत राय, ये लोग चुनाव में भाग लेने के पक्षधर थे। जबकि इधर कौन लोग थे? इधर थे जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, वल्लभ भाई पटेल जैसे लोग थे, ठीक ना। वल्लभ भाई पटेल वगैरह जो है ये हो गए, राजेंद्र प्रसाद हो गए, या फिर कह सकते हैं जवाहरलाल नेहरू वगैरह हो गए, ये लोग नो चेंजर में थे, मतलब ये लोग चुनाव के विरोधी लोग थे। इन लोगों का कहना था कि चुनाव में भाग नहीं लेना है, और ये चुनाव में भाग लेना है कि नहीं लेना है, इसी मुद्दे पर जो है आप ध्यान रखेंगे, कांग्रेस से कुछ लोगों ने अपना किनारा कर लिया, कांग्रेस से अपने आप को अलग कर लिए, और अलग करने के बाद एक जो है पार्टी का निर्माण किए, जिसको हम लोग कहते हैं स्वराज्य पार्टी। और ये जो स्वराज्य पार्टी है, इसका गठन हुआ जनवरी 1923 ईस्वी में। हम्म क्योंकि वार्षिक अधिवेशन दिसंबर में होता था, तो भैया दिसंबर में ये विवाद हुआ और जो है तेईस में अलग एक पार्टी बनाई गई, जिसको हम लोग कह रहे हैं स्वराज्य पार्टी। ध्यान रखना है आप लोगों को यहाँ पर कहीं कहीं ना इस पार्टी के स्थापना को 1922 लिखेगा और कहीं कहीं इस पार्टी के स्थापना को 1923 लिखेगा। अब पहली बात आप लोग समझ लेना, दोनों बिंदु एक साथ तो देगा नहीं बाबू, अगर दे दिया तो आप समझो ना कि आप इसको टिक करोगे। किसको टिक करोगे? जनवरी 1923 को, क्योंकि विवाद तो जो है 22 के दिसंबर में बना था और फिर वहां पे विचार बन गया कि हम अलग पार्टी बनाएंगे, लेकिन अलग पार्टी जो है फ्लोर पे आई आपका जो है जनवरी 1923 ईस्वी में। याद रखोगे सब लोग, ठीक है। ये ध्यान रखना है, ये पार्टी जो है आपका गठित कहां पर हुआ है, तो ये पार्टी आपका गठित हुआ है इलाहाबाद में। हम्म सब लोग जो है ध्यान रखोगे। इस पार्टी के जो है संस्थापक सदस्य कौन है, संस्थापक अध्यक्ष कौन है, तो आप संस्थापक अध्यक्ष की बात करोगे तो याद रखना सी आर दास साहब जो है इसके संस्थापक अध्यक्ष थे, ठीक है, याद रखेंगे। जबकि अगर आप इस पार्टी के सचिव या महासचिव का नाम बोलोगे तो याद रखना आप वो थे मोतीलाल नेहरू।
ठीक, ये जो है ना कुछ बेसिक चीजें हैं जो आप अपने दिमाग में बिठा करके रखोगे। क्या? सबसे पहला बात, स्वराज पार्टी जो है चुनाव में भाग लेने के मुद्दे पर कांग्रेस से अलग होकर के बनी थी। ये जनवरी उन्नीस सौ सत्ताईस में बनाई गई, गठन इलाहाबाद में हुआ। इसके संस्थापक अध्यक्ष थे सी आर दास और जो है महासचिव थे मोतीलाल नेहरू। अगर आप सदस्यों की बात करेंगे तो कौन-कौन लोग इसके सदस्य हैं, तो एक ध्यान रखना है, एक व्यक्ति है जिसका नाम है विट्ठल भाई पटेल। ये सरदार भाई, सरदार वल्लभ भाई पटेल के जो है ना भाई साहब हैं। इसके अलावे लाला लाजपत राय जो है इनसे जो है जुड़े रहे, ठीक है। इसके अलावे जो है ना हकीम अजमल खां, अजमल खां जैसे कुछ लोग भी जो है इस आंदोलन से जुड़े, यानी इस पार्टी से जुड़े। ये बात आप लोग जो है ध्यान में रखेंगे। बाकी ये जो है पार्टी किस प्रकार सफलता प्राप्त की और नहीं की, इसको हम लोग जो है ना देखेंगे कल, ठीक है।